हेलो व्यूवर्स, Rasoi Ka Anand चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए ओट्स क्रेकर की रेसिपी लेके आई हूँ। इसके लिए हमें आधा cup oats, 1/4 cup काला तिल, 1/4 cup सफ़ेद तिल, 1/4 cup वाटरमेलन के बीज, 1/3 cup पिस्ता लिया है मैंने और आधा कप सबसे पहले अलसी को मिक्सी के जार में पीस लेंगे, उसका पाउडर बना लेंगे। अब एक बाउल में अलसी के पाउडर को डालेंगे। flaxseeds को मैंने अच्छे से पीस लिया है, उसमें 1/4 cup chia seeds डाल रही हूँ मैं, 1/3 cup वाटरमेलन के बीज डाल रही हूँ। उसके बाद 1/4 cup सफ़ेद तिल डाल रही हूँ, 1/4 cup काले तिल डाल रहे हैं, आधा कप मैं rolled oats डाल रही हूँ। ये एक बहुत हेल्दी oats बनकर तैयार होंगे। 2 चम्मच मैंने मिक्स्ड हर्ब्स डाले हैं, 1 चम्मच भुना जीरा, आधा चम्मच सौंठ का पाउडर डाला है और 1/3 cup मैंने पिस्ता को भिगो के रखा था, उसको 2 पीसेस में काट लिया है। अब इसके अंदर मैं कॉशर सॉल्ट डालूंगी, जिसे sea salt भी कहते हैं। ये मैं आधा चम्मच डालूंगी, इससे इसके अंदर फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब हम 3/4 cup पानी डालकर, नॉर्मल पानी लिया है मैंने, इसको मिक्स कर देंगे और 20 मिनट के लिए इसको ढक कर रख देंगे वेट लॉस के लिए। और ये बहुत अच्छी टी टाइम स्नैक है, ये एक बहुत हेल्दी ऑप्शन है। अब मैं अपने oven को प्री हीट कर लूँगी 180 डिग्री पर। ऊपर और नीचे की दोनों रॉड्स मैंने ऑन कर दी हैं और ट्रे के अंदर मैंने पार्चमेंट पेपर लगा दिया है। इसके अंदर अब मैं oats के मिक्सचर को स्प्रेड कर दूंगी। बहुत आराम से एक पतली लेयर हमें इसकी लगानी है। लेयर हमको एकदम इवन लगानी है ताकि ये बराबर सही तरह से पूरी एक बार में सिके। अब हम अपने oven को 20 मिनट के लिए टाइमर सेट करेंगे और इसका टेम्परेचर मैंने 200 डिग्री कर दिया है। अपनी दोनों ट्रे को हम इसके अंदर सेट कर देंगे। 10 मिनट के बाद हम ऊपर की ट्रे को नीचे कर देंगे और नीचे की ट्रे को ऊपर कर देंगे ताकि ये इवनली बहुत अच्छी तरह से कुक हो और बहुत अच्छा इसमें एक कलर आ जाए। व्यूवर्स, अगर मेरी रेसिपीज़ आपको अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ like, share और subscribe करिए। और डिस्क्रिप्शन में आपको मैं सब Ingredients लिख दूंगी, मैंने कितना कितना यूज़ किया है।
बिना ऑयल के आप इसको बनाइए और इसके इतने ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स हैं, आप इसके अंदर और भी कोई सीड्स ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं। एक बार हमने इसको 10 मिनट के बाद ट्रेस को शिफ्ट कर दिया है, नीचे की ट्रे को ऊपर कर दिया है और ऊपर की ट्रे को नीचे कर दिया है। उसके 10 से 12 मिनट बाद हमारी कुकीज़ काफ़ी रेडी हो गई हैं। इस स्टेज पर एक बार निकाल कर मैं हल्के हल्के इस पर मार्क्स लगा दूंगी ताकि पूरा कुक होने के बाद हम हल्का सा इसको निकालेंगे तो ये पूरे अच्छी तरह से इवन पीसेस में बाहर निकलेगी हमारे Crackers. दोनों ट्रे में मैंने अच्छे से मार्क्स लगा दिए हैं, जिस साइज़ के हमको चाहिए उस हिसाब से आप इसमें मार्क्स लगा दीजिए। टेम्परेचर को वापस मैंने सात से दस मिनट के लिए लगाया है टाइमर। अब हमारी, हमारे Crackers बनकर तैयार हैं। ये देखिए, एक अच्छा कलर इसमें आ गया है और ये पूरी तरह से बेक हो गए हैं। हमने पहले इसमें मार्क्स लगा दिए थे तो देखिए ये बहुत अच्छी तरह से बिना टूटे एकदम बहुत अच्छी शेप में बाहर आएंगे। हल्का सा ही आप इसको कट करेंगे तो ये एक अच्छी शेप में, जिस शेप में आपने मार्क्स लगाए होंगे उस शेप में निकल कर बाहर आ जाएगा। अब हम इसको ठंडा करने के लिए रखेंगे रॉड के ऊपर। 10 से 15 मिनट में ये एकदम ठंडे हो जाएंगे और इसको आप किसी भी कंटेनर में डाल के रखिए। ये एक बहुत हेल्दी और अच्छा टी टाइम स्नैक है। अब हम इसके लिए एक डिप बनाएंगे। डिप के लिए मैंने दो टेबलस्पून हंग कर्ड लिया हुआ है, बंधा हुआ दही है जो। हंग कर्ड को मैंने अच्छी तरह से बीट कर लिया है। अब इसके अंदर मैं दो चम्मच क्रीम डालूंगी। व्यूअर्स, अगर आप vegan रेसिपीज़ लेते हैं तो आप ये डिप को स्किप कर सकते हैं। आप क्रैकर को ऐसे ही ग्रीन टी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। इसके अंदर मैं वन एट्थ चम्मच नमक डाल रही हूँ, वन एट्थ चम्मच काली मिर्ची का पाउडर डाल रही हूँ, दो क्लोव गार्लिक के इस तरह से क्रश करके मैं डाल रही हूँ। गार्लिक इस डिप के अंदर बहुत अच्छा फ्लेवर देता है। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे। इसके अंदर मैं बारीक कटा थोड़ा सा हरा धनिया डाल रही हूँ।
जो एक बहुत अच्छी खुशबू और कलर देता है। और हरी मिर्ची को थोड़ा सा बारीक बारीक काट कर डाल रही हूँ। इसको वापस से मिक्स कर लेंगे सबको और एक छोटी बाउल में डालकर हम Crackers के साथ सर्व करेंगे और इसे इंजॉय कीजिए।